हेलो डियर फ्रेंड्स, आज इस video में हम क्लास इलेवेंथ की स्टोरी the address, जिसकी राइटर हैं मार्गा मिंको, उस कहानी का वर्णन करेंगे। The short story is a poignant account of a daughter, एक ऐसी छोटी सी बच्ची की मर्म स्पर्शी कहानी है, who goes in search of her mother's belongings after the war in Holland. Holland के युद्ध के बाद जो अपनी माता जी की पुरानी वस्तुओं की खोज में निकलती है। When she finds them, और जब उन वस्तुओं को पाती है, the objects evoke memories of her earlier life, ये चीज़ें उसकी पुरानी मेमोरीज को ताज़ा करती हैं। हाउएवर, फिर भी she decides to leave, वो निश्चय करती है उन चीज़ों को छोड़ने का, देम ऑल बिहाइंड, सब कुछ अपने पीछे, and resolve to move on, और आगे बढ़ने का फैसला करती है। कहानी बहुत ही इंटरेस्टिंग है। इसका पहला पार्ट हम आज ट्रांसलेट करेंगे हिंदी में। Okay, do you still know me, क्या आप अब भी मुझे जानती हैं? I ask, मैंने पूछा। जो इस कहानी की सूत्रधार है बच्ची, उसने पूछा। द वुमेन, उस औरत ने, लुक देखा, एट मी, मेरी ओर, सर्चिंगली, खोज की नज़र से। She had open the door a chink, उसने थोड़ा सा दरवाज़ा खोला। आई केम क्लोजर, मैं नज़दीक गई, एंड स्टूड, और खड़ी हो गई, ऑन द स्टेप, सीढ़ी पर। नो, नहीं, I don't know you, मैं तुम्हें नहीं जानती। I am Mrs S daughter, मैं मिसेज एस की बेटी हूँ। She held her hand on the door, उसने दरवाजे पर हाथ ऐसे रखा, एज दो जैसे कि, she wanted, वो चाहती थी, टू प्रिवेंट, रोकना, इट, इसको, ओपनिंग, खोलने से, एनी फर्दर, और ज़्यादा। हर फेस, उसका चेहरा, gave absolutely no sign of recognition, पहचानने का कोई चिन्ह नहीं दिखा रहा था। She kept staring, वो निरंतर घूरती रही, एट मी, मेरी ओर, इन साइलेंस, खामोशी से। परहैप्स, शायद, I was mistaken, मुझसे गलती हुई थी। I thought, मैंने सोचा। Perhaps it is not her, शायद ये वो नहीं है। I had seen हर, मैंने देखा था उसको, ओनली वंस, केवल एक बार, फ्लीटिंगली, सरसरी नज़र से, and that was years ago, और ये बात सालों पुरानी थी। इट वॉज मोस्ट प्रोबेबल, ऐसा बहुत संभव है, दैट कि I had rung the wrong bell, मैंने गलत दरवाजे पर घंटी बजाई है। The woman let go of the door and step to the side, उस औरत ने दरवाज़ा लगभग बंद कर लिया और रास्ते में खड़ी हो गई। She was wearing my mother's green knitted cardigan, वो वेयरिंग पहनी हुई थी मेरी माता का, निटेड माने बुना हुआ, ग्रीन हरे रंग का कार्डिगन। द वुडन बटन, लकड़ी के बटन, वर रेदर पीले, अपेक्षाकृत पीले हो गए थे, फ्रॉम वॉशिंग, धुलाई से।
She saw, उसने देखा, दैट की आई वाज लुकिंग, मैं देख रही थी, एट द कार्डिगन, कार्डिगन की ओर, एंड हाफ हिड, आधा छुपा लिया, हर सेल्फ माने खुद को, अगेन दोबारा, बिहाइंड द डोर, दरवाजे के पीछे। बट I knew, लेकिन मैं जानती थी, नाउ कि दैट आई वाज राइट, अब मैं सही जगह थी। वेल, अच्छा, यू न्यू माई मदर, आप मेरी माता को जानती थी। आई आस्क्ड, मैंने पूछा, हैव यू कम बैक, क्या तुम वापस आ गई? सेड द वुमेन, औरत ने कहा। आई थॉट, मैंने सोचा था, that no one had come back, कि कोई वापस नहीं आएगा। ओनली मी, कोई और नहीं, सिर्फ मैं ही वापस आई हूँ। अ डोर ओपनड, एक दरवाज़ा खुला, एंड क्लोज्ड, बंद हुआ, इन द पैसेज, गलियारे में, बिहाइंड हर, उसके पीछे। अ मस्टी स्मेल एमर्ज्ड, एक अजीब सी बदबू, दुर्गंध महसूस हुई। आई रिग्रेट, मुझे दुख है। I can not do anything for you, मैं तुम्हारे लिए कुछ नहीं कर सकती। आई हैव कम हेयर, मैं यहाँ आई हूँ, स्पेशली, ख़ास तौर से, ऑन द ट्रेन, ट्रेन से। आई वांटेड, मैं चाहती हूँ, टू टॉक टू यू, बातें करना, फॉर अ मोमेंट, कुछ क्षण। It is not convenient for me now, अभी ये मेरे लिए सुविधाजनक नहीं है। सेड द वुमेन, उस स्त्री ने कहा। I can not see you another time, मैं तुमसे बात नहीं कर सकती, किसी और टाइम आना। शी नोडेड, उसने सर हिलाया, and cautiously close the door, और बड़े सावधानी से दरवाज़ा बंद कर दिया, एज दो, जिससे कि no one inside the house, घर के अंदर का कोई भी व्यक्ति, शुड बी डिस्टर्ब, डिस्टर्ब ना हो। आई स्टूड, मैं खड़ी रही, वेयर, जहाँ, I was on the step, मैं सीढ़ी पर थी। The curtain in front of the bay window moved, खिड़की के अंदर का पर्दा हिला। समवन स्टेयर्ड एट मी, किसी ने मेरी ओर देखा, and would then have asked, जैसे कि पूछा हो, व्हाट आई वांटेड, कि मैं क्या चाहती हूँ। ओ नथिंग, कुछ नहीं। The women would have said, स्त्री ने शायद उससे कहा, इट वाज नथिंग, कोई ऐसी बात नहीं है। आई लुक्ड, मैंने देखा, at the name plate again, name plate पे दोबारा, डॉर्लिंग इट सेड, इस पे लिखा था, इन ब्लैक लेटर्स, काले लेटर्स में, ऑन वाइट एनामल, सफ़ेद रंग की पट्टिका पर। And on the jamb a bit higher the number, number 46, और उसके ऊपर मैंने ध्यान से देखा मकान का नंबर था 46, 46। As I walked slowly back to the station, जैसे जैसे मैं स्टेशन की ओर धीरे धीरे बढ़ रही थी, आई थॉट, मैंने सोचा, अबाउट माने विषय में, माई मदर, अपनी माँ के, हु जिसने, हैड गिवन मी, मुझे दिया था, the address, ये पता, ईयर्स एगो, सालों पहले। It had been in the first half of the war, ये शायद युद्ध का पहला पड़ाव या पहला भाग रहा होगा। आई वाज होम, मैं घर पर थी, फॉर अ फ्यू डेज, कुछ दिनों के लिए। And it struck me immediately, तुरंत मेरा ध्यान गया, दैट की समथिंग, कुछ, और अदर या ज़्यादा, अबाउट द रूम्स, कमरों का, हैड चेंज, बदल गया है। आई मिस्ड वेरियस थिंग्स, बहुत सी चीज़ों को मैंने कम पाया, मिस किया। माई मदर वाज सरप्राइज्ड, मेरी माँ बड़ी आश्चर्यचकित थी। आई शुड हैव नोटिस्ड, कि मैंने कितनी आसानी से चीज़ों को ध्यान दिया, सो क्विकली, और कितनी जल्दी से। देन शी टोल्ड मी, तब उसने मुझे बताया, अबाउट मिसेज डॉर्लिंग, डॉर्लिंग के बारे में। I had never heard of her, मैंने कभी नहीं सुना था उनके बारे में। बट अपेरेंटली, लेकिन स्पष्ट तौर पर, she was an old acquaintance, वो पुरानी परिचित थी, ऑफ माई मदर, मेरी माताजी की। हुम माने जिनको, she had not seen for years, उन्होंने सालों से नहीं देखा था। She had suddenly turn up and renewed their contact, वो अचानक फिर से उनके बारे में जानना चाहती थीं और उनका पता भी। सिंस देन, तब से, शी हैड कम रेगुलरली, वो लगातार आ रही थी। एवरी टाइम, हर बार, she leaves here she takes something home with her, वो यहाँ आती थी और कुछ ना कुछ अपने साथ ले जाती थी। सेड माई मदर, मेरी माँ ने मुझे बताया। She took all the table silver in one go, एक बार में वो टेबल पर रखी हुई सारी क्रॉकरी ले गई। And then the antique plates that hung there, और जो दीवार पर टंगे हुए बड़े पुराने एंटीक कुछ प्लेट्स थीं नायाब, वो भी ले गई एक बार में। She had troubled lugging those large vases, इतने बड़े बड़े भारी सामान को ले जाते हुए उन्हें बड़ी दिक्कत भी हुई। एंड आई एम वरीड, मुझे बहुत चिंता हुई। She got a crick in her back, कि उनके कमर में तकलीफ हुई होगी, फ्रॉम द क्रॉकरी, उस क्रॉकरी से या उसे ले जाते हुए। My mother shook her head, मेरी माँ ने सर हिलाया, पिटी उंगली, बड़े ही दया में। वो अभी भी उनके बारे में बड़ा दुख जाहिर कर रही थीं। I would never have dared, मेरा कभी ऐसा साहस नहीं हुआ, आस्क हर, उससे पूछने का। She suggested it to me herself, उसने खुद ही मुझे ये सलाह दी थी। शी इवन इंसिस्ट, यहाँ तक कि कह सकते हैं कि उसने इस बात पर बड़ा जोर दिया था। She wanted to save all my nice things, कि वो मेरी सारी अच्छी चीज़ों को बचाना चाहती थी। If we have to leave here, अगर हमें यहाँ से जाना पड़ा, वी शैल लॉस एवरीथिंग, हम सब कुछ खो देंगे। शी सेज, ऐसा वो कहती थी। हैव यू एग्रीड, क्या आप सहमत थीं, विद हर, उससे, that she should keep everything, कि उसने सब संभाल के रखा होगा। आई आस्क्ड, मैंने पूछा, एज इफ़ दैट्स नेसेसरी, क्या ये ज़रूरी है? माई मदर क्राइड, मेरी माँ चिल्लाई। It would simply be an insult, ये बड़ा अपमान होगा, टू टॉक लाइक दैट, ऐसा सोचना, ऐसी बातें करना। And think about the risk she is running, और उस परेशानी के बारे में सोचो, उस खतरे के बारे में सोचो उसने उठाया। Each time she goes out of our door, जितनी बार वो हमारे दरवाजे से बाहर जाती थी, विद अ full सूटकेस और बैग, पूरा भारी बोझ उठा कर ले जाती थी, कितनी परेशानी हुई होगी उसे।
My mother seem to notice, मेरी माता को ऐसा प्रतीत हो रहा था, दैट कि आई वॉज नॉट एंटायरली, कि मैं पूरी तरह से कन्विंस्ड माने संतुष्ट नहीं थी उनसे। शी लुक्ड एट मी, उन्होंने मेरी ओर देखा, रीप्रोविंगली नाराज होते हुए, एंड आफ्टर दैट उसके बाद, we spoke no more about it, हमने इसके बारे में फिर ज़्यादा बातें कभी नहीं की। मीन वाइल इस दौरान आई हैड अराइव्ड, मैं आ चुकी थी, एट द स्टेशन, स्टेशन पर, विदाउट हैविंग पेड, बिना दिए, मच अटेंशन माने ध्यान, टू थिंग्स चीज़ों को, ऑन द वे रास्ते में, आई वॉज वॉकिंग मैं गुजर रही थी, इन फेमिलियर जानी पहचानी प्लेसेस माने स्थानों से, अगेन दोबारा, फॉर द फर्स्ट टाइम पहली बार, सिंस द वॉर युद्ध के, but I did not want to go further than was necessary, लेकिन मैं उन चीज़ों और उन स्मृतियों में दोबारा जाना नहीं चाहती थी जिनकी आवश्यकता नहीं थी। I did not want to upset myself, मैं खुद को दुखी करना भी नहीं चाहती थी, विद द साइट उस दृश्य से, ऑफ स्ट्रीट्स गलियों को, एंड हाउसेस मकानों को देखते हुए, full ऑफ मेमोरी जो यादों से भरे हुए थे, फ्रॉम अ प्रीशियस टाइम हमारे खूबसूरत और कीमती वक्त के। इन द ट्रेन, ट्रेन में बैक दोबारा, आई सॉ मैंने देखा, मिसेज डॉर्लिंग को, इन फ्रंट ऑफ मी अपने ठीक सामने, again as I had the first time जैसा कि मैंने पहली बार देखा था। आई मेट हर जब मैं मिली थी, it was the morning after the day, मुझे याद है वो सुबह की बात थी दिन की, my mother had told me जिस दिन मेरी माँ ने बताया था, अबाउट हर उनके बारे में। I had got up late उस दिन मैं देर से उठी, एंड कमिंग डाउन स्टेयर्स और सीढ़ियों से उतर कर नीचे आई। आई सॉ माई मदर मैंने अपनी माँ को देखा, about to see someone out किसी को बाहर जाते हुए, अ वुमेन एक ऐसी औरत को, विद अ ब्रॉड बैक जिसकी कमर थोड़ी चौड़ी थी। ओके फ्रेंड्स, कहानी का बाकी भाग अगले पार्ट में देखेंगे। अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।